हाँ जी बोलिए।
अ, सर मेरे को डाउट है लास्ट क्वेश्चन के अंदर। सर मेरा आंसर आ रहा है one one three point seven five.
हाँ last One one three
Point seven five. मेरा पॉइंट आगे पीछे हो रहा है सर, उससे मैटर करेगा?
पहले देखो मैं बता देता हूँ, अठारह लाख बीस हजार, अगर कैलकुलेटर हो तो लिखो आप। अगले पार्ट में आते हैं, दैट इज सबसे important cost of equity. Cost of equity, इसको सर शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलोगे आप? केई। इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलिएगा आप? cost of equity को शॉर्ट फॉर्म में केई बोला जाएगा, ठीक है। अब सर इसमें दो पार्टीशन है, when dividend has been paid और एक है when dividend will pay, जब डिविडेंड को पेमेंट किया जाएगा और एक डिविडेंड पे हो चुका है, यानी इक्विटी की वैल्यू निकालनी है कि एक इक्विटी पे क्या कॉस्ट पड़ता है। तो इक्विटी की वैल्यू, मार्केट वैल्यू ना हमेशा डिविडेंड पे फ्लक्चुएट होता है। अगर हमने डिविडेंड पेड कर दिया है तो ऐसे सिचुएशन में इक्विटी का वैल्यू कुछ और आएगा। अगर बोलते हैं कि हम डिविडेंड आपको पे करेंगे तो उस केस में वैल्यू कुछ और आ जाता है। तो जब आपका डिविडेंड हैज बीन यानी पेड कर चुके हो तो ऐसे सिचुएशन में क्या बनेगा, K E is equal to D zero. इसको ना जब डिविडेंड देखो, अब एक चीज समझना, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं तो मैं क्लियर कर दूं आपको। सपोज करो ये पूरा ईयर है, आपने इंटरिम डिविडेंड का नाम तो सुना ही है। अगर आपने डिविडेंड को पेड कर दिया, डिविडेंड आपने अगर पेड कर दिया तो इसको हम डिनोट करेंगे डी जीरो से, ठीक है। इसको डिनोट किससे करने वाले हैं, डी जीरो। अगर आप बोलते हो कि मैं डिविडेंड पेड करूंगा विल पे करूंगा फ्यूचर में, तो इसको डिनोट करोगे डी वन से। तो यहां पे दो चीजें, डी जीरो का मतलब भैया डिविडेंड पेमेंट हो चुका है और डी वन का मतलब अब हम डिविडेंड देंगे। तो आप डिविडेंड दोगे तो आपने मान लो सपोज करो कि दस रुपए का डिविडेंड पेड किया था और आप बोलते हो कि फ्यूचर में हम दस परसेंट एक्स्ट्रा डिविडेंड देंगे, दस परसेंट हम एक्स्ट्रा देने वाले हैं, तो इसका मतलब आप फ्यूचर में बताओ डी वन क्या आएगा आपका, ग्यारह आ जाएगा। मतलब डी जीरो मतलब आप पेड कर चुके हैं। मान लेते हैं इस साल में आपने डिविडेंड पे, पे किया दस रुपए और आप प्रॉमिस करते हो कि अगले साल से हम दस परसेंट ना एक्स्ट्रा हमारी कंपनी का दस परसेंट ग्रोथ होगा। अब भाई जब दस परसेंट कंपनी का ग्रोथ होगा तो डिविडेंड में भी तो ग्रोथ होना चाहिए। तो अगर दस रुपए अभी पे किया है और कंपनी का ग्रोथ दस परसेंट हो जाए तो आपको अगले साल डिविडेंड कितने का मिलेगा, दस रुपए में दस परसेंट ऐड होके मिलेगा। दैट इज आपका कितना हो जाएगा, ग्यारह रुपए। बड़ी सीधी सी बात है, समझ रहे हो क्या हो जाएगा, ग्यारह रुपए। तो इसका मतलब सर अगर आपको डी वन की बात करनी हो तो क्या होता है, डी जीरो और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं वन प्लस में जी से। समझिएगा बात, जी स्टैंड फॉर ग्रोथ और ग्रोथ कितना था मेरा, टेन परसेंट था ना। अब मैं इस फॉर्मूले को अप्लाई करता हूं, डी वन हमें निकालना है, यहां इक्वल टू है, D one is equal to D zero क्या था दस, और मैं फ्यूचर में वन और जी कितना है दस परसेंट यानी जीरो पॉइंट वन। अब इसको आप जब सॉल्व करेंगे तो क्या रिजल्ट आएगा, ग्यारह आएगा। देखिए इसको सॉल्व करने पे क्या आएगा, ग्यारह आएगा। तो यहाँ पे हमने दो ती, तीन चीजों को सीखा। डी जीरो का मतलब भैया डिविडेंड क्या हो चुका है, पे हो चुका है, और डी वन का मतलब भैया डिविडेंड देंगे। क्या हम डी जीरो से डी वन पे कैलकुलेशन के फॉर्मेट में पहुंच पाएंगे? बिल्कुल पहुंचा जा सकता है। अगर आपको डी जीरो गिवन हो यानी डिविडेंड पेड गिवन हो तो आप डिविडेंड पेड में उसका ग्रोथ प्लस कर देंगे, ऐड कर देंगे, तो आप कहां पहुंच जाएंगे, डी वन पे। सिंपल सी बात है। तो जब आपका यहां पे पेमेंट दे रखा हो, यानी आपको इस वाले में जब डिविडेंड पेड हो तो आपका फॉर्मूला बनेगा वन प्लस में जी डिवाइडेड बाय पी जीरो और प्लस में जी, ठीक है, के ई निकालने का इस सभी के में इंटू हंड्रेड रहेगा ही रहेगा। तो ये लीजिए हंड्रेड है। सर डी जीरो क्या है, डिविडेंड पेड है, ये पेड हो चुका है। सर जी क्या है? Growth, growth rate. Sir P zero क्या है? Market price, market price of share. ठीक है, ये तीन शब्द ही इस्तेमाल है जो कि मैंने यहाँ पे आपके लिए लिखा है। हम इस फॉर्मूले को सिर्फ यहाँ पे नहीं पढ़ेंगे, और भी आगे चल के हम इस फॉर्मूले को पढ़ने वाले हैं और आगे चल के और डिटेल में डेप्थ में पढ़ेंगे जब डिविडेंड का क्वेश्चन आएगा और भी आएगा, सिर्फ यहाँ पे नहीं रहने वाला। यहाँ पे मैंने बताया केई, केई क्या है? Cost of equity, एक इक्विटी पे यानी आपका कितने परसेंटेज आप डिविडेंड दे रहे हो, तो क्या करोगे? डी जीरो और हमेशा डी वन आएगा और P zero plus G, G stand for growth rate, क्योंकि आपको पहले से पता होगा कि कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ कितना, एक्सपेक्टेड ग्रोथ होता है हमेशा, क्योंकि जब आप इस साल हो तो हमारा ना एक टारगेट होता है कि यार इस साल इतना है तो अगले साल हमारी ग्रोथ ना इतनी हो जाएगी, एक टारगेट लेके हम ऑलवेज चलते हैं हम इस तरीके से। ठीक है, चलिए सर, अगर सर हमें ये बिल पे दे तो इसका मतलब आप केई उस टाइम पे कैसे निकालोगे, क्योंकि डिविडेंड will pay बोल रहा है तो ऑलरेडी आपको क्या गिवन है, डी वन ही गिवन है, डिवाइडेड बाय पी जीरो करोगे और प्लस में जी करोगे। अगर आप इन दोनों फॉर्मूले को समझो और दोनों फॉर्मूले को ध्यान से देखो तो आपको समझ आएगा और रियलाइज होगा कि सर दोनों फॉर्मूला एक ही है, क्योंकि ये जो मैंने यहाँ पे किया है ऊपर में, ये किसका फॉर्मूला था सर, ये किसका फॉर्मूला था, डी वन बनाने का। तो आपने यहाँ पे क्या करा, डी वन बनाने के लिए वन प्लस जी कर दिया है और यहाँ पे ऑलरेडी डी वन दे रखा था तो इसलिए आपने ये किया है। सिंपल सी बात है कि आप निकाल क्या रहे हो के, मान लेते हैं आपका शेयर पचास रुपए का चल रहा है, मैं बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछता हूं, आपका शेयर पचास रुपए का चल रहा है और आपको पता है कि फ्यूचर में आपको दस रुपए का डिविडेंड मिलेगा, तो आप बताओ कितने परसेंट आपको डिविडेंड मिलने वाला है। आप आज की डेट पे कितना पैसा लगाओगे मार्केट में एक शेयर खरीदने के लिए, पचास रुपए, और फ्यूचर में आपको कितना डिविडेंड मिल जाएगा, दस रुपए। तो सिंपल सी बात है, परसेंटेज बताओ ना, तो परसेंटेज कैसे निकालोगे, दस रुपए और डिवाइडेड बाय क्या करोगे, पचास और इंटू हंड्रेड, और that is आप बोल दोगे सर ट्वेंटी परसेंट आ जाएगा। यही तो बताओगे आप मुझे कि ट्वेंटी परसेंट आ जाएगा। सर ये दस रुपए क्या था, फ्यूचर का डिविडेंड, फ्यूचर का डिविडेंड मतलब डी वन, तो फॉर्मूला कैसे बनाया आपने, डी वन रख दिया, और ये पचास रुपए क्या है, आज की डेट का मार्केट प्राइस शेयर्स का, तो पी जीरो रख दिया आपने नीचे और इंटू हंड्रेड किया। यही तो हम सीख रहे हैं फॉर्मूले के फॉर्मेट में, और कुछ तो अलग है नहीं, फॉर्मूले में भी यही बोला गया है आपका, तो नॉर्मल है ये। आपको फॉर्मूला थोड़ा सा देखने में ऐसा लग सकता है यार ये क्या है, लेकिन दोनों फॉर्मूला एक ही है।
नजरिया आपका देखने का होना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप देखो ध्यान से तो जो मैंने ये वाला पॉइंट किया हुआ है ना, ये वाला पॉइंट, दैट इज ये क्या है सर, ये डी वन ही है। जो ये वाला पॉइंट किया है ये क्या है आपका डी वन, क्योंकि डी वन का फॉर्मूला क्या लिखा हुआ है, ये देखिए मैंने यहाँ पे डी वन का फॉर्मूला लिखा है। तो सर डी वन का फॉर्मूला क्या होता है, D one is equal to D zero और इसमें मल्टीप्लाई वन प्लस जी कर देते हैं, दैट इज डी वन हो जाता है हमारा। तो डी वन हमारा हो जाता है। अगर डी वन दे ही रखा है तो ये कहानी आपको रिपीट ही नहीं करना, अगर डी वन दे रखा है तो सिंपल सी बात है। तो डी वन सीधा और पी जीरो रख दिया, एक ही फॉर्मूला हो गया दोनों। बस आपको दे क्या रखा है ये देखना है। सर हमें कैसे पता चलेगा, क्वेश्चन बोलेगा आपको कि dividend has been paid, dividend paid या डिविडेंड विल पे, इस तरीके से आपको क्वेश्चन में बोलेगा। और ऐसे कुछ सेंटेंस होते हैं जहां पता ही नहीं चलता, जैसे मैं बोल दूं डिविडेंड पेइंग, तो पे करने वाले हैं या पे कर रहे हैं या पे हो चुका है, तो कई बार समझ में नहीं आता। तो ऐसे केस में अजम्पशन मान के हम आगे चल लेते हैं कि डी वन है या फिर डी जीरो है। ठीक है, बताइए यहां तक कोई डाउट फॉर्मूले वगैरह में? नहीं तो फिर हम आगे चलें, आगे क्वेश्चंस करेंगे, फिर हम इसके ऊपर भी एक क्वेश्चन देख लेंगे। जी का लॉजिक क्या है, ग्रोथ। ग्रोथ का मतलब आप एक एक्सपेक्टेशन लगाओगे ना कि फ्यूचर में कितने परसेंट आपको ग्रोथ होके मिलेगा, तभी तो परसेंटेज, क्योंकि financial management जो है आपका पास्ट इवेंट पे काम करता है या फ्यूचर इवेंट पे। फ्यूचर इवेंट पे काम करता है तो आपको कॉस्ट आज की नहीं निकालनी, फ्यूचर में इतना केई होगा तो इतना केई होने के लिए फ्यूचर का आपको डिविडेंड भी पता होना चाहिए, और फ्यूचर का डिविडेंड पता होने के लिए आपको ग्रोथ भी पता होना चाहिए, ताकि आप करंट वाले डिविडेंड पे ग्रोथ लगा दो और फ्यूचर का डिविडेंड निकाल लो। इसलिए जी का कॉन्सेप्ट होता है। अब यहां पे प्लस में जी क्यों करा, क्योंकि हमारे ये तो फ्यूचर का है और एक बार और हम क्या करेंगे, ग्रोथ को ऐड कर देंगे कि इतना ग्रोथ हमारे, क्योंकि ग्रोथ सिर्फ डिविडेंड पे नहीं लगेगा, ग्रोथ आपका शेयर्स के प्राइस पे भी लगता है हमारा, ठीक है ना सर। शेयर प्राइस पे कैसे ग्रोथ, टाइम टू टाइम हमारे शेयर्स का प्राइस भी बढ़ जाता है। जैसे एसबीआई का शेयर एक रुपए में मिला था, आज आठ सौ रुपए हो गया, तो धीरे धीरे बढ़ गया, तो उसका ग्रोथ, क्योंकि बहुत पुरानी कंपनी है तो धीरे धीरे बढ़ रहा है वो, इस तरीके से। डिफरेंस दोनों में बहुत सिंपल सी बात है, यही है। यहाँ पे आपका डिविडेंड पेमेंट करना होगा फ्यूचर में, वो दे रखी होगी जानकारी, और यहाँ पे आपका डिविडेंड पेड हो चुका है। हम एक सवाल देखते हैं ना, सारे आपके क्वेश्चन डाउट क्लियर हो जाएंगे। एक क्वेश्चन देखते हैं, चलिए।
क्या कहता है क्वेश्चन में? ये एक क्वेश्चन नहीं है, तीन है। Calculate cost of capital each of the following case, her case में। A company issue ten percent irredeemable preference share 95 का और फेस वैल्यू आपका 100 है। इसका मतलब सर हमने पिचानवे का दिया तो नेट प्रोसीड्स क्या हो गया 95। पहले आपको बताना है केपी, फर्स्ट पॉइंट में बताना, ये भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है केपी। तो क्या होगा हमारा D divided by NP into में 100। फर्स्ट पार्ट देखिए, तो फर्स्ट पार्ट का आंसर क्या होगा सर? फर्स्ट पार्ट का डी देखा जाए तो आप प्रेफरेंस शेयर के आगे रेट देखिए क्या दे रखा है। आ, इरिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर 10% रेट दे रखा है ना, तो दस रुपए होगा क्योंकि फेस वैल्यू पे निकाला जाएगा हमेशा, दस रुपए। और एनपी क्वेश्चन खुद ही कह रहा है 95 इंटू में 100, क्या आ गया रेट बताइए। ये लास्ट ईयर के क्वेश्चंस उठाए हैं, इसके बाद के सारे क्वेश्चंस बुक में मिलेंगे। ये कुछ मैं प्रैक्टिस के लिए अलग से मैंने लिए हैं क्वेश्चन। क्या आ गया? टेन पॉइंट फाइव फाइव क्या फाइव टू, ठीक है चलो। ये क्वेश्चन सारे टेन ईयर में आ जाएंगे, जब आ जाएगा तो मिल जाएगा आपको, तो उसके हिसाब से है ये, जब आप लोगे तो। ये पास्ट ईयर के क्वेश्चन लिए मैंने। अगले पॉइंट पे चलते हैं। Current market price of shares, that is आपको क्या दे रखा है पी जीरो, और कितने रुपए का है नब्बे रुपए का। And expected dividend at the end of current year 4.5। तो अब आपकी जिम्मेदारी है बताना कि 4.5 जो है ये डी वन है या डी जीरो है, पढ़ के बताओ, डी जीरो है या डी वन है। एक्सपे-, मतलब कि डी वन क्या होता है कि फ्यूचर में पेमेंट होगा, और डी जीरो क्या होता है हम पेमेंट कर चुके हैं। डी वन बिल्कुल सही जवाब, ये डी वन है क्योंकि क्या कह रहा है कि एक्सपेक्टेड है, पेमेंट नहीं हुआ, dividend at the end of current year, जब साल बीत जाएगा उसके बाद। तो ये क्या दे रखा है डी वन दे रखा है, और जी दे रखा है आपको ग्रोथ क्वेश्चन में, कितने परसेंट है ग्रोथ एट परसेंट। कहता है कि आपको क्या फाइंड करना है यहाँ पे, के ही फाइंड करना है, कुछ नहीं बोला हुआ, के ही निकालते हैं हम तो सिंपल। के ई का फॉर्मूला क्या है हमारा D one divided by P zero plus में और जी इंटू में हंड्रेड है, वो अंडरस्टैंडिंग है हमारे लिए। तो क्या रखेंगे सर 4.5 डिवाइडेड बाय 90 और प्लस में 0.08 हो जाएगा ये, और इन सभी को हम 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्या आ गया तेरह परसेंट बच्चों ने बताया है। कितने आ गए ये? Thirteen percent. क्लियर है? चलिए थर्ड पार्ट पे चलते हैं। सर थर्ड पार्ट में क्या कहता है, कंपनी इशू एक लाख रुपए, सॉरी दस लाख रुपए ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर, तो हमें तो परसेंटेज पे जाना है। सौ रुपए का एक है और दस परसेंट डिस्काउंट पे है, तो हमारा फेस वैल्यू डिबेंचर का क्या है सर? सौ रुपए। तो डिस्काउंट कितना है सर? दस परसेंट। तो एनपी जो आएगा हमारा वो आएगा नाइन्टी रुपए। समझ रहे हो नाइन्टी कैसे आया एनपी? सौ रुपए का फेस वैल्यू और दस परसेंट का डिस्काउंट, दैट इज नब्बे रुपए। आगे क्या कहता है, the debenture are redeemable after expiry of seven year. N दे रखा है क्वेश्चन में सात साल। द कंपनी टैक्स रेट आपका थर्टी फाइव परसेंट, ये नॉर्मल टैक्स रेट है थर्टी फाइव परसेंट। अब क्वेश्चन में इसमें ये नहीं बताया कि जो डिबेंचर रिडीम होगा वो कितने का होगा, नहीं बताया, तो मान के चलो जो रिडीम होगा यानी आरवी जो होगा वो भी सौ रुपए में ही रिडीम होगा, फेस वैल्यू पे ही रिडीम हो जाएगा जब कुछ ना बोला जाए तो। तो सर क्या आएगा सर हमारा, KD is equal to interest one minus में टी प्लस में आरवी माइनस में NP divided by N divided by N plus में एनपी प्लस में आरवी, कुछ भी आगे पीछे कर दो प्लस ही होना है, इनटू में हंड्रेड। तो चलिए सर यहाँ सॉल्व करते हैं। आई क्या होगा हमारा बारह, क्योंकि बारह परसेंट है, one minus T zero point three five plus RV क्या है हमारा हंड्रेड माइनस नेट प्रोसीड्स क्या था नाइन्टी डिवाइडेड बाय एन कितना है सात। इन सभी को डिवाइड कर देंगे किससे, सौ प्लस में नाइन्टी डिवाइडेड बाय टू और इनटू हंड्रेड। ऊपर का सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, बच्चों ने बता दिया सर नाइन पॉइंट सिक्स एट हो जाएगा, चेक कर लीजिए। अक्षय, नीशु, अविका, अक्षय नाइन पॉइंट सिक्स एट चेक करिए आप भी। हाँ अभी फॉर्मूला अभी क्वेश्चंस करेंगे, अभी फॉर्मूला पेज भी शो कर देंगे। डी वन कैसे हुआ, क्योंकि फ्यूचर में पेमेंट करेंगे, एक्सपेक्टेड टू पे, एक्सपेक्टेड मतलब देना है, तो डी वन बन गया हमारा। बच्चे बोल रहे हैं नाइन पॉइंट सेवन जीरो आ रहा है।
लिख लिख के करिए। देखो ऑनलाइन वाले बच्चों ने कब का निकाल लिया, आप सब अभी लगे हुए हो। अदिति का कहना है सर 9.705 आएगा। चलिए सभी कुछ बच्चों का अलग आया तो मैं थोड़ा अलग। इसको सॉल्व करने से क्या आएगा, 7.8 प्लस 10 divided by 7, 1.428 divided by 190 divided by 2, 95। 7.8 plus में 1.4828 डिवाइडेड बाय 95 इंटू में 100, 9.71 आ रहा है। किसी का 70 आ सकता है, तो आंसर करेक्ट ये है 68। I don't know, कुछ आगे पीछे कैलकुलेशन में राउंड फिगर नहीं किया होगा इसलिए आ रहा होगा। ये रहा आपके सामने आंसर, 22 नहीं है 72 है। अब देख लीजिए आंसर। कैलकुलेट कैसे करेंगे, पहले आप इस पोर्शन को सॉल्व करिए। ये यहाँ पे ना आप शायद बच्चों ने प्लस कर दिया हो, पहले आप इस पोर्शन को सॉल्व किया तो ये आ गया, फिर आप इस पोर्शन को सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा, डिवाइड कर देंगे। एक बार प्रिंसिपल मैं बता दूंगा अभी, ठीक है।